एक खत पति के नाम। आज सुबह सो के उठी रोज की तरह साढ़े पाँच एम। बहुत ठंड थी, रजाई से निकलने की हिम्मत नहीं हुई। इनका टिफिन नाश्ता सब बनाना था, गीजर मोटर चलाना था। सुबह उठे तो सबको गर्म पानी चाहिए। लेटे लेटे सोच रही थी कि क्या बना दूं कि जल्दी बन जाए। साढ़े छः बजे मम्मी पापा को भी चाय चाहिए। फिर पाँच पैंतालीस का दूसरा अलार्म बजा और हड़बड़ा कर उठे और एक ना ख़त्म होने वाला दिन शुरू हो गया। मम्मी पापा को चाय देकर रवि को उठाया, टिफिन लगाया, नाश्ता रखा, कपड़े निकाले, बस बैठी ही थी रवि की आवाज़ आई, तन्नू मेरी ब्लू शर्ट निकालो आज मैंने। मैंने कहा वो तो धो दी, सूखी नहीं है। हस्बैंड, क्या मतलब सूखी नहीं है, चार दिन पहले दी थी मैं, तीन दिन से धूप नहीं निकली। हस्बैंड, शुरू बहानेबाजी, मेरे जाने के बाद आराम ही करती होगी, मोबाइल पे लग जाओगी और काम क्या है तुम्हारे पास। मेरी आंखों में आंसू भर चुके थे। ऐसा लग रहा था कि कोई मालिक अपने नौकर को डांट रहा हो। ये भी लग रहा था मम्मी पापा भी सुन रहे होंगे। रवि ने गुस्से में बैग लिया और चले गए। तभी फ़ोन का रिमाइंडर बजा, स्पार्क डे। ये हमारा शुरू किया हुआ डे है। हम पहली बार मिले थे आज के दिन। हमारी अरेंज मैरिज है। आज के दिन रवि और मैंने एक दूसरे को पहली बार देखा था। आंखें भर आई मेरी ये सोच के कि क्या आज इस दिन का कोई मतलब रह गया है मेरे लिए। मैंने एक कागज़ उठाया और जाने क्या सोच कर लिखने बैठ गई। डियर रवि, अभी अभी याद आया कि आज स्पार्क डे है और तुम्हें तो याद भी नहीं होगा। मुझे याद है पहली बार हमने कितनी अच्छे से सेलिब्रेट किया था और सोचा था हमेशा मनाएंगे। तुम्हें याद है जब पहली बार तुम आए थे मुझे देखने और देखते रह गए थे, कुछ पूछा भी नहीं था, बस पूछा आपको मैं पसंद हूँ। फिर हमारी सगाई हो गई। मेरी ज़िंदगी के सबसे खूबसूरत दिन थे। हम सपने सजाते थे, कितने कस्में वादे करते एक दूसरे का ध्यान रखते, साथ ना होकर भी साथ थे हम। फिर हमारी शादी हुई। उस रात तुमने मेरा हाथ अपने हाथ में लेकर बोला था, तुमने हमेशा मेरा साथ दोगे, कभी मेरे माँ बाप की कमी नहीं महसूस होने दोगे। मुझे लगा था अब कुछ और नहीं चाहिए ज़िंदगी से, लेकिन जब जब मुझे अपने पति की ज़रूरत पड़ी, तुम नहीं थे। मैंने अपने पहनावे से लेकर सरनेम बदला, अपनी दिनचर्या से लेकर ज़रूरतें बदली, अपने सपने से लेकर रिश्ते बदले, लेकिन तुम जब मेरे पापा की तबीयत ख़राब थी, तुम्हारे भाई की शादी थी, मैं नहीं जा पाई। जब मेरे माँ पापा की शादी की सालगिरह थी, तुम्हारी माँ को बुखार था, मैं नहीं गई। जब मैं जॉब करना चाहती थी, तुम्हें बच्चे की जल्दी थी। अब मैं अपना बच्चा नहीं छोड़ सकती तो तुम मुझे आराम करने का ताना देते हो। तुम्हारे पास तुम्हारे माँ पापा, भाई, परिवार है, मेरे पास तो सिर्फ तुम हो। तुम्हारे पास तुम्हारी जॉब, दोस्त, आज़ादी सब है, मेरे पास तो सिर्फ तुम हो जिसे शायद मेरी ज़रूरत ही नहीं। मुझे कभी ऐसी ज़िंदगी नहीं चाहिए थी। क्या तुम्हें चाहिए थी? मुझे जानना है तुम्हारी ज़िंदगी में मेरे मायने। मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ अपना पति चाहिए। मैं सब करूँगी खुशी खुशी, लेकिन नौकरानी नहीं, जीवन साथी की तरह। प्लीज़ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो एक लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।